दोस्तों नमस्कार, मैं आपके लिए Rajasthan constable के होने वाले शारीरिक दक्षता परीक्षा में क्या-क्या ज़रूरत है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट ले जाना है, तो उस चीज़ के बारे में मैं पूरी जानकारी देने वाला हूँ। अगर शारीरिक दक्षता परीक्षा में अगर मापदंड में अगर कोई अभ्यर्थी फेल हो जाता है तो उसे अपनी कैसे अपील करनी है, उसे कितने रुपए देने हैं और जो रुपए दिए हैं उसको वापस कैसे लेना है, तो वह सब मैं इसके अंदर बताऊंगा। किसकी ये मापदंड क्या है, तो आगे आपको जानकारी मिलेगी, तो इसलिए इस वीडियो को पूरा देखें। तो सबसे पहले है प्रमाण पत्र। अभ्यर्थी को शारीरिक दक्षता परीक्षा के समय निम्नलिखित मूल प्रमाण पत्र एवं उनकी सब प्रमाणित एक प्रतिलिपि प्रस्तुत करनी होगी। उसके लिए सबसे पहला एक नंबर पे है शैक्षणिक योग्यता के प्रमाण पत्र। दूसरे नंबर पे आता है आयु प्रमाण पत्र, यदि शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र में आयु अंकित नहीं है तो। तीसरे में आता है अभ्यर्थी यदि अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, एमबीसी वर्ग, आर्थिक पिछड़ा वर्ग से संबंधित है तो प्रथम श्रेणी दंडनायक या समकक्ष अधिकारी द्वारा निर्धारित प्रारूप में जारी किया गया जाति प्रमाण पत्र। आगे है आवेदक यदि राजकीय कर्मचारी है तो राजकीय कर्मचारी होने का प्रमाण पत्र एवं नियोक्ता विभागाध्यक्ष द्वारा जारी अनापत्ति प्रमाण पत्र लेना होगा। आवेदक यदि कर्तव्य का पालन करते हुए मारे गए मृतक पुलिस अधिकारी कर्मचारी का आश्रित है तो उसकी संतान होने का प्रमाण पत्र ले जाना होगा। अंतिम शैक्षणिक योग्यता प्राप्त करने वाले संस्थान के प्रधानाचार्य द्वारा जारी किया हुआ चरित्र प्रमाण पत्र एवं दो स्थानीय प्रतिष्ठित व्यक्तियों रिश्तेदारों के अतिरिक्त द्वारा जारी किए गए चरित्र प्रमाण पत्र जो छः माह से अधिक पुराने नहीं होने चाहिए। आगे भूतपूर्व सैनिक होने की स्थिति में एनओसी, डिस्चार्ज प्रमाण पत्र, पेंशनर प्रमाण पत्र। आगे है टीएसपी या शहरिया क्षेत्र से संबंधित प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। आगे है निर्धारित परीक्षा शुल्क में छूट ली है तो मूल आवेदन पत्र की फोटो प्रति एवं आय प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। आगे दिया गया है दोस्तों, आवेदक से संबंधित सूचना के लिए विभाग द्वारा चयन उपरांत निर्धारित आवेदन पत्र भरवाया जाएगा, जिसमें चिपकाने के लिए समय के दो रंगीन फोटो आवश्यक होंगे। विधवा के मामले में उसे अपने पति की मृत्यु का सक्षम प्राधिकारी का प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। विच्छिन्न विवाह के मामले में उसे विवाह विच्छेद का दस्तावेजी सबूत प्रस्तुत करना होगा। कांस्टेबल ड्राइवर हेतु स्थायी ड्राइविंग लाइसेंस एलएमवी या एचएमवी की मूल प्रति प्रस्तुत करनी होगी। एनसीसी, होमगार्ड एवं पुलिस से संबंधित विषयों में डिप्लोमा या उपाधि प्राप्त करने के प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने होंगे। तो दोस्तों एग्ज़ाम देने से पहले ये डॉक्यूमेंट आपको ज़रूर रखने चाहिए।
आगे दिया गया है शारीरिक मापदंड। Rajasthan police अधीनस्थ सेवा नियम उन्नीस सौ नवासी के नियम चौदह के अनुसार अभ्यर्थी की ऊंचाई, सीने का माप एवं वजन निम्नानुसार होना चाहिए। तो सबसे पहले है दिया गया मापदंड। तो न्यूनतम ऊंचाई होनी चाहिए पुरुषों की एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर, महिलाओं की एक सौ बावन सेंटीमीटर, और यह सामान्य क्षेत्र वालों के लिए है। न्यूनतम सीना केवल पुरुषों के लिए है, बिना फुलाए इक्यासी सेंटीमीटर, फुलाने पर छियासी सेंटीमीटर, सीने का फुलाव कम से कम पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए, जो महिलाओं के लिए लागू नहीं है। न्यूनतम वजन केवल महिलाओं के लिए, ये वजन पुरुषों के लिए लागू नहीं है। महिलाओं के लिए कम से कम सैंतालीस पॉइंट पाँच किलोग्राम होना चाहिए। जो बारह जिले के सहरिया आदिवासियों के लिए अलग से मापदंड निर्धारित किया गया है दोस्तों, तो उसके लिए भी देखिए, पुरुष के लिए 160 सेंटीमीटर ऊंचाई होनी चाहिए, महिलाओं के लिए 145 सेंटीमीटर होना चाहिए। बिना फुलाए चौहत्तर सेंटीमीटर, फुलाने पर 79 सेंटीमीटर, सीने का फुलाव कम से कम पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए और महिलाओं के लिए लागू नहीं है। न्यूनतम वजन पुरुषों के लिए लागू नहीं है और महिलाओं के लिए तैंतालीस किलोग्राम होना आवश्यक है। नोट, यदि सामान्य क्षेत्र के लिए उपरोक्त वर्णित शारीरिक मापदंडों के अनुसार अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं होते हैं तो उन्हें ऊंचाई एवं सीने में पाँच सेंटीमीटर की छूट दी होगी। पहाड़ी एवं आदिवासी क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए Rajasthan police अधीनस्थ सेवा नियम उन्नीस सौ नवासी के नियम चौदह टू के अंतर्गत मापदंड होंगे। समस्त महिला अभ्यर्थियों के लिए निर्धारित न्यूनतम ऊंचाई एक सौ बावन सेंटीमीटर में किसी प्रकार की छूट दे नहीं होगी, किंतु बारह जिले की शहरी आदिवासी महिला अभ्यर्थियों की न्यूनतम ऊंचाई 145 सेंटीमीटर मान्य रहेगी। दोस्तों, आगे दिया गया चिकित्सकीय मापदंड क्या-क्या होने चाहिए, तो उसके लिए अभ्यर्थियों की दोनों आंखों की दृष्टि सिक्स इंटू सिक्स बिना चश्मे के होना अनिवार्य है। अभ्यर्थी मानसिक रूप से जागरूक, सुदृढ़ स्वास्थ्य वाला एवं शारीरिक शारीरिक विकारों, दोषों, रोगों से मुक्त होना चाहिए। अभ्यर्थी मानसिक रुग्णता से ग्रस्त नहीं होना चाहिए। अभ्यर्थी की घुटने आपस में टकराने, नसें फूली हुई होना, भेंगापन, रतौंधी, रंग दृष्टि दोष, हकलाकर बोलना, रतौंधी, पैर समतल, हर्निया, शल्य प्रॉब्लम या अन्य कोई विकृति, अंग भंग जो कर्तव्य पालन में बाधक हो, नहीं होना चाहिए।
आगे दोस्तों बताया गया है कि शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए क्या क्या होना चाहिए। तो बताया गया है कि पाँच गुणा अभ्यर्थी को ही शारीरिक दक्षता परीक्षा हेतु बुलाया जाएगा और शारीरिक दक्षता परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों को शारीरिक मापतोल परीक्षा में सम्मिलित किया जाएगा। तो इसमें दिया गया है कि कांस्टेबल सामान्य या चालक पद के आवेदकों के लिए क्या क्या बताया गया है। पदनाम कांस्टेबल सामान्य है, उनके पुरुषों के लिए टेस्ट है, उनके लिए पाँच किलोमीटर की दौड़ है, समय पच्चीस मिनट दिया गया है। महिलाओं के लिए टेस्ट पाँच किलोमीटर है और समय उनके लिए पैंतीस किलोमीटर है। कांस्टेबल जो चालक है उनके लिए पाँच किलोमीटर की दौड़ है और पच्चीस मिनट है। महिलाओं के लिए पाँच किलोमीटर दौड़ और पैंतीस मिनट है। भूतपूर्व सैनिकों के बारे में बताया गया है, उनका टेस्ट पाँच किलोमीटर होगा, समय उनको तीस मिनट दिया जाएगा। और कांस्टेबल जो चालक है उनके लिए, भूतपूर्व सैनिकों के लिए पाँच किलोमीटर दौड़ और तीस मिनट में पूरी करनी है। शहरिया और ट्राइबल सब प्लान क्षेत्र के अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजातियों को छूट दी गई है दोस्तों, तो उनके लिए है पाँच किलोमीटर की दौड़ और समय दिया गया है तीस मिनट। कांस्टेबल चालक शहरियाओं के लिए पाँच किलोमीटर दौड़ और तीस मिनट का समय दिया गया है। दोस्तों के अंक भी इनके लिए निर्धारित है, उनमें कांस्टेबल जो सामान्य है उनको पंद्रह अंक दिए जाएंगे और कांस्टेबल जो चालक है उनको दस अंक दिए जाएंगे। और कुछ नोट दिया गया है, देखिए, शारीरिक दक्षता परीक्षा में दौड़ हेतु केवल एक ही अवसर प्रदान किया जाएगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए कोई अपील दायर करने का अवसर दे नहीं होगा दोस्तों, इसके अंदर कोई भी अपील नहीं कर सकता है, लेकिन आपको आगे बताया जाएगा कि किसमें अपील कर सकते हैं। उक्त शारीरिक दक्षता परीक्षा में निर्धारित समय अवधि में दौड़ पूर्ण नहीं करने पर अभ्यर्थियों को उन्नति अनुत्तीर्ण मानते हुए भर्ती की अग्रिम प्रक्रिया में सम्मिलित नहीं किया जाएगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा में सफल घोषित अभ्यर्थियों के प्राप्तांक अंतिम चयन के लिए सम्मिलित किए जाएंगे। तो दोस्तों आगे बताया गया है कि शारीरिक मापतोल के लिए क्या क्या नियम है। भर्ती बोर्ड शारीरिक दक्षता परीक्षा में सफल रहे अभ्यर्थियों की शारीरिक मापतोल परीक्षा लेना। भर्ती बोर्ड शारीरिक मापतोल में उपस्थित समस्त अभ्यर्थियों को उनके मापतोल से अवगत कराएगा तथा हस्ताक्षर कराएगा। वहाँ एक अधिकारी होगा जो ये सब कुछ करवाएगा। अभ्यर्थियों की मापतोल की सूची पर चयन बोर्ड के हस्ताक्षर में सील किए जाएंगे। तो दोस्तों अगर हमें ये शारीरिक मापतोल में अगर हम फेल हो जाते हैं और हमें लगता है कि हमारे साथ गलत हुआ है तो हम उसके लिए अपील कर सकते हो। तो अपील के लिए क्या बताया गया है? शारीरिक मापतोल में असफल रहे असंतुष्ट अभ्यर्थी भर्ती बोर्ड के समक्ष निर्धारित प्रक्रिया अनुसार नगद रुपये पाँच सौ रुपये जमा कराकर उसी दिन अपील कर सकता है। अभ्यर्थी यदि अपील पर शारीरिक मापतोल में सफल रहता है तो उससे लिया गया शुल्क वापस करते हुए उसे चयन प्रक्रिया में शामिल किया जाएगा। असफल रहने की स्थिति में ये शुल्क वापस नहीं किया जाएगा। अपील की क्रियान्वित के लिए भर्ती बोर्ड के साथ एक राजकीय वरिष्ठ चिकित्सकों का मेडिकल बोर्ड रहेगा। अपील उसी दिन पूर्ण की जाएगी तथा समस्त अपील के दस्तावेजों पर मेडिकल बोर्ड एवं चयन बोर्ड के हस्ताक्षरमय सील होंगे। स्थानीय चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी से समन्वय स्थापित कर संबंधित नियुक्ति अधिकारी राजकीय वरिष्ठ चिकित्सकों का एक मेडिकल बोर्ड गठन कराया जाएगा, जिसमें एक फिजिशियन, एक सर्जन एवं एक हड्डी विशेषज्ञ चिकित्सक होगा। सीने की माप में अल्प समय में परिवर्तन होने की संभावना रहती है, इसीलिए दोस्तों उसी टाइम जब अपना फिजिकल होता है उसी टाइम ये शारीरिक मापदंड भी कराया जाता है। अतः अभ्यर्थियों को किसी प्रकार का नुकसान न हो, इसलिए उसी दिन गठित मेडिकल बोर्ड से मापतोल कराई जाएगी तथा वह मापतोल की अंतिम मानी जाएगी। बोर्ड के समक्ष अपील किए जाने वाले अभ्यर्थियों की कार्यवाही की स्पष्ट वीडियोग्राफी होगी तथा बोर्ड प्रोसीडिंग के साथ अलग से परिशिष्ट होगा, जिसमें अपील करने वाले की पूर्ण सूचना होगी। अपील के पश्चात हुए माप तोल पर अभ्यर्थी के हस्ताक्षर होंगे। चयन बोर्ड की जिम्मेदारी होगी कि जो अभ्यर्थी छूट प्राप्त कर उत्तीर्ण हो रहा है उसे पूर्ण रूप से सूचित करेंगे तथा उसके हस्ताक्षर कराएंगे। शारीरिक मापतोल के दौरान प्रवेश पत्र पर एक सील लगाई जाएगी, जिसमें ये छूट प्राप्त अभ्यर्थियों के लिए P S T pass with relaxation एवं बिना छूट प्राप्त अभ्यर्थियों के लिए P S T pass without relaxation अंकित होगा। अपील के संबंध में अब भर्ती बोर्ड द्वारा लिया गया निर्णय अंतिम होगा। तो दोस्तों आपने जाना कि किस प्रकार से ये भर्ती प्रक्रिया होती है। तो आप जाइए, मेरी तरफ से best of luck. Thank you sir. आपको अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और लाइक करें। आपको ऐसे ही आगे महत्वपूर्ण सूचनाएं मिलती रहेंगी।